हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ आधा कप सूजी से बने बहुत ही ज़्यादा हेल्थी नाश्ते की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे आप सिर्फ 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। चलिए तो फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने एक मिक्सी का जार लिया है और इसमें डालेंगे हम सूजी। तो मोटी बारीक कोई भी सूजी आप ले सकते हैं। और यहाँ पर उसी कप में हमने तीन चम्मच दही लिया है और तीन ही चम्मच पानी लेंगे। तो ये देखिए टोटल आधा कप हो गया। तो जितनी हमने सूजी ली थी उतना ही हमने इसमें दही और पानी मिक्स कर दिया है। आप छाछ का भी यूज कर सकते हैं। तो एक बार इसको ग्राइंड करके स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं। तो ये देखिए हमारा पेस्ट बनकर तैयार हो गया। एक बाउल में इसे हम पलट देंगे। तो पानी का यूज़ नहीं करेंगे तो जार में जो भी पेस्ट लगा है उसे चम्मच से हम छुटा लेते हैं। और अब इस नाश्ते को हेल्थी बनाने के लिए कुछ सब्जियां डालेंगे। तो दो चम्मच बारीक कटी हुई इसमें शिमला मिर्च डाल देते हैं और एक छोटा टमाटर बीज इसके निकाल दिए हैं, इसको डाल देंगे। और एक ही चम्मच इसमें हमने बारीक कटी हुई गाजर डाल दी है और एक हरी मिर्च डाल देते हैं। तीखा आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और आधी छोटी चम्मच इसमें काली मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच यहाँ पर हमने नमक डाला है। तो नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस नाश्ते में सब्जियाँ हमने सिर्फ एक एक चम्मच डाली है और अगर आप प्याज खाते हो तो बारीक काट के इसमें एक चम्मच आप प्याज भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए बैटर बनकर तैयार हो गया। तो अब इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे, जिससे सूजी जो है थोड़ी सी फूल जाएगी। तब तक दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक केक वाला टिन लिया है, इसे थोड़े से ऑयल से हम ग्रीस कर लेते हैं, क्योंकि आज जो नाश्ता हम स्टीम करेंगे वो इसी टिन में करेंगे। आप थाली, कटोरी किसी में भी इस नाश्ते को स्टीम कर सकते हैं। तो यहाँ भी पाँच मिनट हो गए और ये देखिए बैटर जो है थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है। अब इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे। तेल डालने से नाश्ते में शाइनिंग आएगी और दो चुटकी इसमें हम खाने वाला सोडा डाल देंगे। सोडा डालने से नाश्ता बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जालीदार बनेगा। तो दोनों चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। सोडा डालते ही बैटर बहुत ही ज़्यादा हल्का फुल्का और फूला फूला सा हो जाता है। तो इसे अब ज़्यादा रखेंगे नहीं, तुरंत ही हम इसे जो टिन हमने ग्रीस करके रखी थी ना उसमें इसे हम पलट देंगे। तो ये देखिए बैटर बिल्कुल तैयार है। चलिए तो फटाफट से अब इसको हम पलट देते हैं। आप इस नाश्ते को थाली में, कटोरियों में या फिर जो इडली वाली प्लेटें होती हैं ना उसमें भी स्टीम कर सकते हैं, बिल्कुल भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये देखिए पूरे बैटर को हमने टिन में पलट लिया है। हल्का सा इसे टैप कर देते हैं। तो चलिए अब इसे करेंगे स्टीम। तो यहाँ पर एक बर्तन में एक गिलास हम पानी डाल देते हैं।
और इसी में एक स्टैंड डाल देते हैं। तो स्टैंड को हमने उल्टा करके डाल दिया है और पानी में एक उबाल आने देंगे। तो ये देखिए पानी में उबाल आ चुका है। तो धीरे से अपनी नाश्ते वाली टिन को स्टैंड के ऊपर रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे ढककर 10 मिनट के लिए हम स्टीम करेंगे। 10 मिनट में ये बहुत अच्छे से स्टीम हो जाएगा। तो 10 मिनट हो गए। तो ये देखिए कितने अच्छे से जो नाश्ता है हमारा है वो फूल चुका है। ये देखिए देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। तो चलिए अब इसे निकाल कर ठंडा होने देते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसे हम टिन से निकाल लेंगे। तो जब तक हमारा नाश्ता ठंडा हो रहा है तब तक हम इसके लिए एक चटनी तैयार कर लेते हैं। तो मिक्सी के जार में दो चम्मच हम मूंगफली डालेंगे। मूंगफली को तवे पर हमने रोस्ट करके इसका छिलका उतार दिया है और इसी में दो चम्मच रोस्टेड चना दाल डाल देंगे। मार्केट में बहुत आसानी से आपको ये मिल जाएगी। और दो चम्मच इसमें डालेंगे नारियल का बुरादा। आप इसकी जगह फ्रेश नारियल भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको भी हम डाल देते हैं और अब इसमें एक हरी मिर्च डालेंगे। तो इसको तोड़कर हम इसमें डाल देंगे और अब इसमें डालेंगे नमक। तो आधी छोटी चम्मच हमने नमक डाल दिया है। सात से आठ चम्मच पानी डालेंगे और इसको हम पीस लेंगे। तो ये लीजिए हमारी मज़ेदार चटपटी सी चटनी बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए अब फटाफट से इसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। आप इस चटनी को डोसा, इडली के साथ भी खा सकते हैं। चलिए तो अब इस पर एक तड़का लगाएँगे। तो तड़का पैन में एक चम्मच तेल हमने गरम कर लिया है। अब इसमें एक छोटी चम्मच सरसों दाना और कुछ करी पत्ते डाल देते हैं और इस तड़के को अब हम अपनी चटनी के ऊपर लगा देते हैं। तो ये चटनी बनकर हमारी तैयार हो गई। आप इसे दो दिन तक स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। तो चलिए अब नाश्ते को भी देख लेते हैं। तो इधर ये हमारा नाश्ता बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो अब इसके चाकू से किनारों को हम अलग कर लेंगे जिससे ये आसानी से टिन से निकल सके। तो ये देखिए अब एक प्लेट पे धीरे से इसे हम पलट देंगे और दो से तीन बार आप अच्छे से टैप करिए तो ये निकल जाएगा। ये देखिए कितनी आसानी से ये निकल गया और ये देखिए कितना जालीदार ये नाश्ता बना है। ये देखिए बिल्कुल पास से हम आपको दिखा रहे हैं। तो चलिए अब इसके हम पीस कर लेते हैं। तो एक एक इंच की दूरी पर इसके हम पीस कर लेते हैं। तो जैसे ब्रेड के पीस किए जाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इसके हम पीस कर लेते हैं। तो एक पीस हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया हमारे नाश्ते के पीस हुए हैं। बहुत अच्छे से हमारा नाश्ता स्टीम हुआ है। तो ये देखिए पूरे नाश्ते के हमने पीस कर लिए और ये लीजिए आधा कप सूजी से प्लेट भर के हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया और इसे चटपटी सी चटनी के साथ हमने सर्व किया है। तोड़कर भी हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए ब्रेड से भी ये सॉफ्ट है और बहुत ही ज़्यादा जालीदार है।
आप इसे सुबह ब्रेकफास्ट में या बच्चों को लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं। वेट लॉस में भी ये आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.